राज्यों की जंग की आज झारखंड और महाराष्ट्र में पर्चा दाखिल करने का आखिरी दिन है। झारखंड में अब महागठबंधन के 81 उम्मीदवारों में झारखंड मुक्ति मोर्चा ने 43 सीटों पर उम्मीदवार उतार दिए हैं। एक सीट धनवार पर उनका सीपीआई एमएल के साथ दोस्ताना संघर्ष देखने को मिलेगा। कांग्रेस ने 30 उम्मीदवार उतारे हैं और 2 सीटों बिश्रामपुर और छतरपुर में आरजेडी के साथ उनका संघर्ष होगा। राष्ट्रीय जनता दल के साथ उम्मीदवार होंगे क्योंकि 2 सीट बिश्रामपुर और छतरपुर पर कांग्रेस के साथ उनका दोस्ताना संघर्ष देखने को मिल सकता है। किस तरह के समीकरण यहाँ पर बैठाए जा रहे हैं, ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी Prabhakar Kumar.
पहले चरण के लिए जो झारखंड में नामांकन होना था उसकी अंतिम तारीख आज है, आज अंतिम दिन है। और अभी तक जो स्थिति है उसमें 43 सीटों पे JMM, 29 सीटों पे कांग्रेस और बाकी जो हैं वो आरजेडी और लेफ्ट के पाले में 6 और 3 सीटें आई हैं। लेकिन मामला दिलचस्प हो गया है फ्रेंडली फाइट को लेकर, जिसे दोस्ताना संघर्ष बोलते हैं, जिसमें 2 सीटों पे आरजेडी और JMM, आरजेडी और कांग्रेस में दोस्ताना संघर्ष है और एक सीट पर JMM और लेफ्ट में दोस्ताना संघर्ष है। तो कुल मिला के 4 जगहों पे इन्होंने कैंडिडेट जो है अपने अपने दिए हैं। ये दोस्ताना संघर्ष की नौबत नॉर्मली जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उसमें तब आती है जब वो अंतिम विकल्प होता है, वो तब आती है जबकि उन्होंने तैयारी पूरी की होती है और उन्हें इस बात का डर होता है कि अगर वो कैंडिडेट अनाउंस नहीं करेंगे तो उस केस में उनके जो कैंडिडेट हैं वो बागी हो जाएंगे और वो फिर चुनाव मैदान में उतर जाएंगे। उस परिस्थिति में वो दोस्ताना संघर्ष की नौबत आती है। इन लोगों ने आपस में बात करके जो है 3 जगहों पे दोस्ताना संघर्ष स्वीकार किया है इंडिया अलायंस गठबंधन जो है झारखंड में, और कुछ जगहों पे जहां नाम की घोषणा भी होनी है वो उम्मीद हम कर रहे हैं कि आज शाम शाम तक वो घोषणा भी हो जाएगी, आज दिन में वो घोषणा हो जाएगी। कुल मिला के स्थिति जो है लगभग क्लियर है। 3 जगहों पे ये दोस्ताना संघर्ष में रहेंगे, बाकी जगहों पे इंडिया अलायंस जो है उसमें JMM, कांग्रेस, आरजेडी और सीपीआईएमएल लेफ्ट जो है वो चारों मिलके चुनौती दे रहे हैं एनडीए के गठबंधन कुनबे को, जिसमें कि आजसू है, बीजेपी है, जेडीयू है और एलजेपी है। एलजेपी को 1 सीट मिली है, जेडीयू को 2 सीट मिली है, आजसू को 9 सीट मिली है और बाकी सीटें जो है वो बीजेपी के पाले में है। तो झारखंड का मुकाबला जो है काफ़ी दिलचस्प होने वाला है। अभी हालांकि जो चुनाव प्रचार है उसमें थोड़ा सा ब्रेक लगेगा, थोड़ी अभी रफ्तार नहीं पकड़ेगी वो, क्योंकि अभी 2 दिन के बाद दिवाली है और उसके बाद छठ का पर्व है। छठ का पर्व खासकर बिहार और झारखंड और पूर्वी उत्तर प्रदेश में काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, तो उसके चलते थोड़ा सा इसमें विराम लगेगा। अभी पूरे जोर शोर से जो चुनाव प्रचार होता है वो नहीं होगा, लेकिन जल्दी आप उसके छठ के बाद देखेंगे कि पूरे दमखम के साथ जो है प्रत्याशी मैदान में उतर जाएंगे।